Hello everyone, welcome back to shape up your life. Lockdown के इस टाइम में हम सब ने बहुत सारी नई रेसिपीज़ ट्राई की होंगी। उनमें से कुछ रेसिपीज़ ऐसी होंगी जिन्हें नो डाउट टेस्ट में ए ग्रेड दिया जा सकता है, बट हर रेसिपी को हेल्दी कैटेगरी में ऐड नहीं किया जा सकता। तो चलिए आज बनाते हैं कुछ ऐसे टी स्नैक्स जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए हेल्दी हैं और उन्हें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हुए क्विकली कभी भी बनाया जा सकता है। तो फर्स्ट रेसिपी है Makhana chaat. हेल्दी स्नैक्स की बात करें तो मखाना का नाम सबसे पहले आता है। तो सबसे पहले हम मखाना को रोस्ट करेंगे मसालों के साथ और उसके बाद उसकी चाट बनाएंगे। तो जितनी चाट आपको बनानी है उतने मखाना आप रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन आप ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आप उन्हें स्टोर करना चाहें तो। तो देसी घी लिया है मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच, उसके बाद मखाना उसमें डाल दिए हैं। अच्छे से देसी घी के साथ इसको कोट करना है ताकि सारे मसाले इसके ऊपर अच्छे से लग जाएँ। तो सॉल्ट डाला है सबसे पहले, उसके बाद डालेंगे टर्मरिक यानी कि हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाला है, साथ ही डाला है थोड़ा सा जीरा पाउडर इसमें। अब मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट तक इसे अच्छे से रोस्ट करना है। चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसी तरह से चलाते हुए इनको अच्छे से रोस्ट करना है जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाते। जैसा कि मैंने पहले बताया कि सेवन टू एट मिनट्स आपको इस प्रोसेस में लग जाएंगे। चाट ना भी बनानी हो तो भी आप इसी तरह से इनको रोस्ट करके किसी कंटेनर में फिल करके रख सकते हैं। जब भी आपको कभी भूख लगती है तो मंचिंग के लिए हमेशा आपके पास एक हेल्दी ऑप्शन रहेगा। तो जब भी इस तरह की कड़कती हुई आवाज़ आए तो समझिए मखाना अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब जिस भी बाउल में चाट बनानी है उसमें निकाल लेंगे हम सारे मखाना और उसके बाद उसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज, बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया और साथ ही इसमें डाल देंगे चाट मसाला। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और Makhana chatt रेडी है। चटपटा बनाने के लिए हमने इसमें आमचूर और चाट मसाला ऐड किया है। लेमन ऐड नहीं कर रहे हैं क्योंकि लेमन ऐड करेंगे इसका क्रिस्पीपन ख़त्म हो जाएगा। मखाना को रोस्ट करके आप स्टोर कर सकते हैं, लेकिन चाट बनाने के बाद इंस्टेंटली उसे कंज्यूम कर लें क्योंकि ज़्यादा टाइम तक रहने के बाद उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो चलिए टी टाइम में फैमिली के साथ इंजॉय करते हैं Makhana chatt. नेक्स्ट रेसिपी है paneer oats steak. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसके लिए हमें पनीर चाहिए होगा और बहुत अच्छा सॉफ्ट पनीर आप घर पे भी बना सकते हैं। पनीर बनाने की रेसिपी मैंने अपनी बेसिक किचन टिप्स वाली वीडियो में दी थी, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो क्योंकि हम स्नैक्स बना रहे हैं तो पनीर को इस तरह से हमने बड़े स्लाइसेस में कट करना है। इसके बाद हम रेडी करेंगे इसकी ड्रेसिंग, जिससे हम इसको कोट करेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक बाउल में हाफ चम्मच डाला है गार्लिक पेस्ट, उसके बाद तीन चम्मच डाले हैं इमली की चटनी, तीन ही चम्मच डालेंगे हम Green Chutney. और इन दोनों ही चटनियों की रेसिपी जिस वीडियो में आपको मिलेगी उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उसके बाद डालेंगे स्वीट चिली सॉस और साथ ही डाल दिया है मैंने ब्लैक सॉल्ट और ऑरिगेनो। अगर आपके पास स्वीट चिली सॉस नहीं है तो आप टोमेटो केचप के साथ ब्लैक पेपर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम पनीर के पीसेस लेके उसको इस चटनी के अंदर कोट करेंगे। तो चटनी से निकालने के बाद साथ के साथ हम इसको ओट्स के साथ कोट कर देंगे। तो ओट्स आप कोई भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे प्लेन इंस्टेंट ओट लिए हैं।
तो सभी पीसीस को इस तरह से कोट कर लेने के बाद 10 मिनट तक हम इसको फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद नॉन स्टिक तवे के ऊपर हम थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डालेंगे। आप चाहे तो देसी घी ऐड कर सकते हैं या फिर मस्टर्ड ऑयल ऐड कर सकते हैं। अब वन बाय वन सारे पीसेस हम इसके ऊपर रखते जाएंगे और दोनों तरफ से इनको सेक लेंगे। मीडियम फ्लेम पे दोनों तरफ से सेकने में इनको दो दो मिनट का टाइम लगेगा। आप इन्हें टमाटो केचप के साथ या फिर Green Chutney के साथ कैसे भी इंजॉय कर सकते हैं। नेक्स्ट स्नैक है Garlic Mushroom. इसके लिए एक पैन में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल लिया है मैंने। ऑलिव ऑयल के बजाय आप मस्टर्ड ऑयल या फिर देसी घी भी ले सकते हैं। तो उसमें कटा हुआ गार्लिक डाला है सबसे पहले। थर्टी सेकेंड तक हम उसको सौटे करेंगे। उसके बाद डाल देंगे उसमें कटे हुए प्याज। थर्टी सेकेंड तक ही हमने इसको सौटे करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद डाल देंगे बड़े बड़े पीसेस में कटे हुए मशरूम्स। गार्लिक और अनियन के साथ मशरूम को अच्छे से कोट कर लेना है। उसके बाद अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डालेंगे इसमें सॉल्ट, साथ ही डाल देंगे इसमें हाफ चम्मच ऑरिगेनो, थोड़े से डाल देंगे इसमें चिली फ्लेक्स और दो मिनट तक इसको हाई फ्लेम पे हमने कुक करना है। लो फ्लेम नहीं करेंगे क्योंकि अगर लो फ्लेम करेंगे तो मशरूम पानी छोड़ देंगे और हमें स्नैक्स बिल्कुल ड्राई चाहिए। उसके बाद हरे धनिया के साथ हम इसको गार्निश करेंगे। तो बस Garlic Mushroom रेडी है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनने वाला बहुत ही टेस्टी और हेल्दी स्नैक है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट रेसिपी है पालक पनीर कबाब। इसके लिए हमें ब्लांच किया हुआ पालक चाहिए जिसे दो तीन मिनट तक हमने पानी में बॉईल करना है। उसके बाद इसे किसी स्ट्रेनर में हमने स्ट्रेन करना है ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। उसके बाद किसी बर्तन में दो चम्मच लेना है मस्टर्ड ऑयल, साथ ही डाल देना है इसमें कटा हुआ गार्लिक। हल्का सा इसको सौटे करेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज, साथ ही डाल देंगे हरी मिर्च। थोड़ा सा इसको रोस्ट करेंगे। जब तक ये रोस्ट हो रहा है तब तक हम पालक को कट कर लेते हैं। तो पालक का सारा पानी मैंने हाथ से निचोड़ के भी निकाल दिया है। बारीक बारीक इसको काट लेंगे। किसी भी स्नैक में जब हम प्याज का यूज़ करते हैं तो उसे बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं होती है। प्याज हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाए तो उसमें डाल देंगे वन कप बेसन। बेसन को हमने अच्छे से रोस्ट करना है क्योंकि बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए। अगर बेसन कच्चा रह गया तो कबाब में कच्चे बेसन का टेस्ट आएगा। तो जैसे ही बेसन ब्राउन होने लगे तो उसमें डाल देंगे हम पालक जो हमने काट के रखी है। दस से पंद्रह सेकेंड तक पालक को बेसन में चलाएं। उस, उसके बाद इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डालेंगे और साथ ही डाल देंगे इसमें अमचूर पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मिक्सचर आपको काफ़ी ड्राई लग रहा है और आप सोच रहे होंगे कि इससे कबाब कैसे बनेंगे, तो चलिए देखते हैं। तो अब इस मिक्सचर को हम निकाल लेंगे किसी बोल में। उसके बाद इसमें डालेंगे क्रश किया हुआ पनीर और साथ ही इसमें डाल देंगे हम एक बॉयल आलू। बस इन्हीं दो चीज़ों के साथ हम इनको बाइंड करेंगे। हेल्दी स्नैक्स में बाइंड करने के लिए हम मेयो का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं और ना ही टेस्ट को बढ़ाने के लिए हमने चीज़ डाला है। उसके बावजूद ये स्नैक बहुत ही टेस्टी बनते हैं और आपको गिल्ट भी नहीं रहेगा कि आपने कुछ अनहेल्दी खाया है। बस अब इसको अच्छे से बाइंड कर लेने के बाद छोटी छोटी टिक्कियों की शेप दे देंगे। सारी टिक्कियों को बना के एक ही बार हम साइड रख लेंगे। उसके बाद नॉन स्टिक तवे पे थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करेंगे और इन टिक्कियों को दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। फ्लेम पे हमने इनको दो से तीन मिनट तक सेकना है और आपके Paneer Palak Kebab रेडी हो जाएंगे। हेल्दी स्नैक्स में ज़रूरी नहीं कि आपको बोरिंग सैलड या फिर फ्रूट चाट ही खानी है, आप इस तरह के कबाब या बहुत सारी और रेसिपीज़ भी हैं जिन्हें आप ट्राई कर सकते हैं। ऐसे स्नैक्स की वजह से आपकी वेट लॉस जर्नी भी इफेक्ट नहीं होगी। थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रेड करके हरी चटनी के साथ इंजॉय करें। नेक्स्ट रेसिपी है Oats Mango Smoothie. तो चलिए स्नैक्स में बनाते हैं कुछ मीठा, और फ्रूट से बेटर मीठा कुछ नहीं होता। पैन में हाफ कप लिए हैं मैंने ओट्स। ओट्स को हमने मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करना है एटलीस्ट डेढ़ से दो मिनट तक। उसके बाद ग्राइंडर जार में इसको ग्राइंड करके हम इसका पाउडर बना लेंगे। ये स्नैक आपको एक लंबे टाइम तक फुल रखता है, तो डिनर में अगर आप सूप भी लेंगे तो भी चलेगा। ओट्स पाउडर को थोड़ा ठंडा होने दें, उसके बाद इसमें डाल देंगे हम कटे हुए मैंगोस, साथ ही डाल देंगे ड्राई फ्रूट अपनी मर्जी के। मैंने थोड़े से काजू डाले हैं, साथ ही मैंने वॉलनट्स डाले हैं, थोड़े से मेलन सीड डाल दिए हैं। तीन चम्मच डाला है यहाँ पे मैंने दही और साथ ही दो चम्मच डाला है हनी। और बस इतना सा ही काम था। इनको अब ग्राइंड करके हम स्मूदी बना लेंगे और बस कप में फिल करें और इंजॉय करें। ये स्नैक्स आपके मीठे की क्रेविंग को भी सेटिस्फाई करता है। ये स्नैक टी के साथ नहीं बट टी टाइम पे लिया जा सकता है। तो चलिए अब देखते हैं आज की लास्ट रेसिपी, हरी चटनी सैंडविच। ये रेसिपी मैंने अपने रीसेंट संडे व्लॉग में शेयर की थी, लेकिन हर कोई व्लॉग तो नहीं देखता, इसीलिए इस रेसिपी को मैं दोबारा इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ कि ये सैंडविचेस भी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी हैं। दो शिमला मिर्च को मैंने बहुत ही बारीक बारीक काट लिया है और साथ ही एक प्याज लिया है बड़ा, उसे भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। गाजर को मैंने काटा नहीं है, लेकिन उसे मैंने क्रश कर लिया है। अब इन तीनों चीज़ों को हमने एक बाउल में निकाल लेना है। हरी चटनी सैंडविच है तो हरी चटनी तो जाएगी ही, तो दो से तीन चम्मच मैंने डाला है इसमें हरी चटनी और उसके बाद टेस्ट के लिए हम इसमें डालेंगे चाट मसाला, साथ ही डालेंगे ब्लैक सॉल्ट। बस इन थोड़े से इंग्रेडिएंट्स के साथ आपके सैंडविचेस रेडी हो जाएंगे। उसके बाद दो ब्रेड स्लाइसेस लेंगे और दोनों ब्रेड्स के एक साइड पे हम लगा देंगे बटर। एक ब्रेड स्लाइस पे हम रखेंगे वो मिक्सचर जो हमने रेडी किया है और दूसरे ब्रेड स्लाइस के साथ इसको कवर कर देंगे और नॉन स्टिक तवे पे थोड़ा सा बटर लगा के दोनों तरफ से इसको क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। मेरे घर में इन सैंडविचेस की बहुत डिमांड रहती है। हरी चटनी मेरे फ्रिज में हमेशा रेडी रहती है, तो बनाना भी ईजी रहता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही जल्दी बनने वाले हरी चटनी सैंडविचेस। और किसी भी चीज़ का स्वाद दो गुना बढ़ जाता है जब पूरी फैमिली खाने के साथ साथ गपशप भी करती है, तो फिर चाहे बात इवनिंग स्नैक्स की हो या फिर ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर की। So enjoy this lockdown with your family and make good memories. Shape up your life family 200 के क्रॉस कर चुकी है। आप सबके प्यार और सपोर्ट के बिना ये इम्पॉसिबल था। So thanks to all of you guys. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.